हेलो एवरीवन, एक और नए वीडियो में स्वागत है। जैसा आपने थंबनेल में देखा होगा, दस तरीका जिससे हम लोग Stock Market से पैसा कमा सकते हैं या फिर Stock Market से पैसा बना सकते हैं। ये दसों तरीका हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि यार वो दस तरीका है क्या, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं आइडिया है कि Stock Market से हम कितने तरीके से पैसा बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग बहुत क्लियर तरीके से जानेंगे कि कैसे Stock Market से हम लोग पैसा बना सकते हैं, वो भी अलग अलग तरीका यूज़ करके। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे एंड ज़्यादा बोरिंग भी नहीं करेंगे, तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला और दूसरा तरीका आता है जो सबको पता होगा, mutual fund and SIP. Mutual fund और SIP होता क्या है? मान लीजिए आपके पास पचास हज़ार कैपिटल है। अब आपने डिसाइड किया है कि वो पचास हज़ार को मैं पूरी तरीके से मार्केट में लगा दूंगा। अब वो पूरी तरीके से आप एक बार में लगाना चाहते हो या फिर धीरे धीरे करके लगाना चाहते हो, यही बस डिफरेंस होता है म्यूचुअल फंड और SIP में। मान लीजिए वो लमसम अमाउंट आपने एक बार में इन्वेस्ट कर दिया तो उसे हम म्यूचुअल फंड कहेंगे। वही आपने धीरे धीरे करके लगाया, हर मंथ कुछ अमाउंट फिक्स कर लिया कि मैं दो हज़ार रुपये मंथली उसमें लगाने वाला हूँ, तो उसे हम SIP कहते हैं, यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। पहला दूसरा क्लियर हो गया। तीसरे नंबर पर आता है इन्वेस्टिंग। अब इन्वेस्टिंग जो होता है ना, काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट होता है Stock Market का, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग इंटरेस्ट दिखाते हैं। इन्वेस्टिंग में होता क्या है, मान लीजिए एक ऐसा कंपनी है जो काफ़ी अच्छा है और वो ग्रोइंग कंपनी है, इन फ्यूचर वो और ज़्यादा ग्रो कर सकता है। फॉर एग्जांपल हम लोग लेके चलते हैं Tata Motors. Tata Motors in future काफ़ी अच्छे से ग्रो कर सकता है, तो ग्रो कर सकता है तो मैं चाहता हूँ उसमें इन्वेस्ट करने का। तो उसका मैं क्या किया, बहुत सारा शेयर खरीद लिया या फिर हर मंथ कुछ अमाउंट उसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ और कुछ शेयर उसका खरीदते जा रहा हूँ और उसको लंबे टाइम तक, एक साल या दो साल या फिर पाँच साल दस साल उसको होल्ड किया, तो उसे हम लोग क्या कह दिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कह दिए। इन्वेस्टिंग काफ़ी अच्छा होता है और लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा पैसा बना के दे सकता है। चौथे नंबर पर आता है Dividend. Dividend होता क्या है, मान लीजिए मैं एक ऐसा कंपनी में इन्वेस्ट किया हूँ जो इस क्वार्टर उसको बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है। अब वो कंपनी डिसाइड करता है कि अपने प्रॉफिट में से वो कुछ हिस्सा अपने इन्वेस्टर्स को डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो फॉर एग्जांपल हम लोग वेदांता का लेके चलते हैं। वेदांता काफ़ी अच्छा कंपनी है, नो रिकमेंडेशन, बट वेदांता जो है एक ऐसा कंपनी है जो काफ़ी अच्छा Dividend पे करता है। एक शेयर पे वो बीस बीस रुपया पच्चीस रुपया Dividend पे करता है। मान लीजिए वेदांता का मेरे पास सौ शेयर है। अब वो कंपनी डिसाइड करता है इस क्वार्टर कि मैं बीस रुपया हर एक इन्वेस्टर्स को पे करने वाला हूँ एक शेयर पे। मेरे पास सौ शेयर है तो ओवरऑल मुझे वो दो हज़ार पे करेगा। तो इन्वेस्टिंग और Dividend को अगर ऐड कर ले तो Stock Market से हम लोग ईयरली काफ़ी अच्छा रिटर्न्स निकाल सकते हैं। पांचवें नंबर पर आता है Swing Trading. Swing trading और इन्वेस्टमेंट ऑलमोस्ट सेम होता है, बस केवल ड्यूरेशन का अंतर होता है। तो मान लीजिए कोई एक कंपनी है जो आने वाले एक महीने में या फिर एक हफ्ते में या फिर दो महीने में एक अच्छा मूव देने वाला है, मेरे प्रिडिक्शन के बेसिस पे या फिर मेरे एनालिसिस के बेसिस पे। तो मैंने क्या किया, उस कंपनी में हैवी अमाउंट में उस कंपनी का शेयर खरीद लिया। अब एक महीने के अंदर मेरे डायरेक्शन में अगर वो मूव किया तो मैं उसमें से प्रॉफिट बुक कर लिया, मतलब वो पर्टिकुलर स्विंग मैंने कैप्चर किया, तो उसे हम लोग Swing Trading कहते हैं।
धीरे धीरे हम लोग थोड़ा सा रिस्की पैटर्न पे मूव कर रहे हैं। छठे नंबर पर आता है Intraday. Intraday होता क्या है, इस पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकता हूँ, बट अगर शॉर्ट फॉर्म में बात करें तो Intraday में क्या होता है, एक दिन के अंदर किसी पर्टिकुलर कंपनी का शेयर बाई करना और उसी दिन उस कंपनी का शेयर सेल कर देना, इसे हम Intraday कहते हैं। नाम से ही पता चल रहा होगा आपको। तो Intraday काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है क्योंकि हम लोग जैसा सोचते हैं कि एक दिन के अंदर ये मूव करेगा अपसाइड की तरफ या डाउन साइड की तरफ, Intraday में हम लोग शॉर्ट भी कर सकते हैं और लॉन्ग भी कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि एक दिन के अंदर वो मूवमेंट हमें मिल ही जाए। तो थोड़ा ज़्यादा रिस्की होता है Swing Trading और इन्वेस्टमेंट के कंपेयर में। सेवेंथ नंबर पर आता है Future Trading. अब ये क्या होता है, इसे हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। टाटा मोटर्स का एक शेयर का प्राइस मान लीजिए हज़ार रुपये है। वो कंपनी डिसाइड करता है कि अगर आप इस कंपनी में Future Trading करना चाहते हो तो आपको मिनिमम 400 शेयर खरीदना पड़ेगा, यानी 4 लाख रुपए का आपको इन्वेस्टमेंट करना है। बट Future Trading में आपको मार्जिन मिलता है क्योंकि इसका टाइम पीरियड एक महीना का ही होता है। एक महीना से ज़्यादा आप होल्ड नहीं कर सकते हो Future Trading में, ठीक है। मतलब एक महीने के बाद इसका एक्सपायरी होता है, तो एक महीने तक आप इस कंपनी का शेयर प्राइस होल्ड कर सकते हो। अब Future Trading में क्या होता है, हमें मार्जिन मिलता है टू एक्स का या फिर टू पॉइंट फाइव एक्स का। तो जो पहले 4 लाख लग रहा था वो कम होकर 1.5 लाख या फिर 2 लाख लगता है। Future Trading को मैंने कभी ट्राई नहीं किया क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा कैपिटल का ज़रूरत होता है, एटलीस्ट 1.5 से 2 लाख तो चाहिए ही चाहिए। तो मैंने कभी इसे ट्राई नहीं किया है, बट हाँ इसके बारे में थोड़ा मोड़ा नॉलेज ज़रूर है। आठवें नंबर पर आता है Option trading. Option trading दो तरीके का होता है, option buying and option selling. Option selling में काफ़ी ज़्यादा कैपिटल रिक्वायर्ड होता है, तो मैंने कभी ऑप्शन सेलिंग ट्राई नहीं किया है, बट ऑप्शन बाइंग में कैपिटल का रिक्वायरमेंट काफ़ी कम होता है। ऑप्शन बाइंग तब किया जाता है जब मार्केट काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग हो, अपसाइड की तरफ या फिर डाउन साइड की तरफ, और ऑप्शन सेलिंग तब किया जाता है जब मार्केट साइडवेज हो। दोनों में से ज़्यादा रिस्की ऑप्शन बाइंग है क्योंकि ऑप्शन बाइंग में हमें प्रीमियम में डिके देखने को मिलता है। अब इस पर मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता हूँ क्योंकि ये वीडियो ऑप्शन बाइंग से रिलेटेड नहीं है। मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन बाइंग जो है वो Stock Market का सबसे ज़्यादा रिस्की पार्ट होता है। नौवें नंबर पर आता है आईपीओ यानी initial public offer. Initial public offer सबसे ज़्यादा मेरे अकॉर्डिंग रिस्की इसलिए होता है क्योंकि इसमें एक नया कंपनी होता है, मैं उसका ना ही बैलेंस शीट पढ़ सकता हूँ, ना ही मैं उसका जान सकता हूँ कि इसका पिछले क्वार्टर कितना प्रॉफिट हुआ था, कितना रेवेन्यू हुआ था, वो कंपनी का कितना डेट है, मतलब ओवरऑल उतना डिटेल नहीं मिल सकता है क्योंकि ये नया नया कंपनी होता है। और आईपीओ मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा गैम्बलिंग वाला होता है क्योंकि इसमें मुझे प्रॉपर नॉलेज नहीं मिल सकता है उस कंपनी से रिलेटेड जिस कंपनी में मैं इन्वेस्ट करने वाला हूँ। और दसवें नंबर पर आता है ETF यानी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। ये काफ़ी लो रिस्क होता है Stock Market में। इसमें होता क्या है, मान लीजिए आप कोई स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, मान लीजिए आप कोई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, तो एक ETF होता है जिसमें आप कोई पर्टिकुलर इंडेक्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल निफ्टी फिफ्टी हो गया या फिर बैंक निफ्टी हो गया। अगर आप किसी पर्टिकुलर इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हो तो उस इंडेक्स के अंदर जितना भी कंपनीज आता है ना, आपका पैसा उस सारे कंपनीज में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ETF काफ़ी लो रिस्क वाला होता है। तो ये था टोटल दस तरीका जिससे आप Stock Market में इन्वेस्ट कर सकते हो, अपने पैसे को ग्रो कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है ऑप्शन बाइंग, मैं फिर से बता रहा हूँ। तो अगर ट्राई करना है तो थोड़ा सोच समझ के और थोड़ा नॉलेज लेके। वैसे इसके अलावा और क्या तरीका हो सकता है आप लोग कमेंट में ज़रूर शेयर करना। मुझे जितना आता था मैं उतना शेयर किया, इसके अलावा कोई और तरीका है तो कमेंट में ज़रूर शेयर करना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय।